हेलो एवरीवन, <clears throat> तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HPCL के कट ऑफ की। मैंने अभी तक बहुत सारा डेटा जमा किया है, ठीक है, क्योंकि आज आंसर की पेपर वगैरह रिलीज हुआ है तो सबने अपने अपने मार्क्स कैलकुलेशन वगैरह किया है और किसी ने तो रैंक प्रिडिक्टर भी बना दिया है, तो रैंक प्रिडिक्टर पर भी आप देख सकते हो, लेकिन मुझे उतना ऑथेंटिक नहीं लगा। अब सबसे पहले मैं अपना डेटा बताऊं उससे पहले आपको इतना पता होना चाहिए कि यार आपने जो एग्जाम लिखा है वो 170 मार्क्स का था, उसके अंदर डोमेन के 85 मार्क्स थे, जनरल Aptitude के 85 मार्क्स थे और टोटल आपको 150 मिनट्स दी गई थी। अब दोस्तों यहाँ पर ये पासिंग क्राइटेरिया के ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना दी है। अब यहाँ पर पासिंग क्राइटेरिया के ऊपर वो नहीं करूंगा मैं, मैं बात करूंगा। देखो यार, आप पास कब होते हो? जब आप ये क्राइटेरिया हासिल करते हो। लेकिन आपको इंटरव्यू के लिए कब बुलाया जाएगा? जब आप कट ऑफ क्लियर करोगे, ठीक है ना। ये आप पास करते हो, लेकिन आप जब इंटरव्यू के लिए कब बुलाया जाएगा? जब आप कट ऑफ क्लियर करते हो, यानी कि जितने लोग अवेलेबल है और जितनी वैकेंसी है, मान लो कि हमारे सिविल में 30 वैकेंसी है और अगर ये वन इस टू फाइव के फॉर्मेट में बुलाते हैं तो कितने लोगों को बुलाना चाहिए, ठीक है। सो 30 मल्टीप्लाई बाई 5, 150 लोगों को बुलाना चाहिए। तो अब हमारी जो ये वीडियो है ना, वो इसके ऊपर है कि क्या आप 150 लोगों में हो कि 150 लोगों में नहीं हो, ठीक है, उसके ऊपर है। चलो पास कर लिया उसके ऊपर नहीं है, पासिंग वाली वीडियो तो मैंने बना दी। अब अगर हमें ये देखना हो कि आप वो जो इंटरव्यू वाले लोगों में हो या नहीं हो, उसके लिए आपको पता करना पड़ेगा कि आप ब्रांच कौन सी है। मैकेनिकल के लिए तो बहुत ही अच्छा है यार, 120 वैकेंसी, अगर वो वन इस टू थ्री भी बुलाए ना सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, वन इस टू थ्री भी बुलाए, मतलब 120 मल्टीप्लाई बाई 3, तो कितना सो हो जाएगा 120 मल्टीप्लाई बाई 3, तो, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि मैकेनिकल के अंदर अगर जिनका कम मार्क्स है उनको भी इंटरव्यू के लिए बुला लिया, क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा है ना, उनको फायदा है। और अगर हम बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो जाए वन इस टू फाइव बुलाए तो मैकेनिकल वालों के तो मजे हैं, 120 मल्टीप्लाई बाई 5 कितने सारे लोग हो जाएंगे यार, कितने सारे लोग, 600 लोग हो जाएंगे। अब देखते हैं उन्होंने कहीं पर ये मेंशन नहीं किया शायद कि यार वो कितने लोगों को बुलाएंगे, कौन से फॉर्मेट में बुलाने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं सिविल की, तो सिविल सबसे अच्छी बात तो यार मैकेनिकल को मेरे हिसाब से उसके उनके अंदर बहुत सारे लोग क्वालिफाई हो जाएंगे। अब सिविल की बात करें तो सिविल के अंदर सिर्फ 30 लोग हैं, सिर्फ और सिर्फ 30 लोग हैं, क्योंकि हमारे सारे जो ज्यादातर मेंबर है वो सिविल वाले ही है, तो सिविल वाले की भी बात करेंगे। उसके बाद अगर इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंट की देखें तो उनके अंदर वैकेंसी सिर्फ 25-25 है। Now the problem is about branch, branch तो आपने देख ली, बट ये है category, category S C, S T, OBC, N C, EWS, unreserved और इसी तरीके से टोटल।
ये सारे आपको दिए गए। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर ब्रांच वाइज कैटेगरी नहीं दी गई है, टोटल कैटेगरी दी गई है। यानी ये सबका अगर 25 प्लस 25 प्लस 30 प्लस आप 120 120 करते हो तो ये आपका 200 आ जाएगा, ठीक है, 50, हाँ, और ये 150, 200 हो जाएगा। तो टोटल वैकेंसी के, टोटल वैकेंसी के रिस्पेक्ट में इन्होंने कैटेगरी का डिवीजन किया है, इंडिविजुअली नहीं बताया, इंडिविजुअल ब्रांच वाइज कैटेगरी का डिस्कशन नहीं किया गया, टोटल के कंपेयर में किया गया है, ठीक है। अब ये प्रॉब्लम है कि अब वो ब्रांच वाइज कैसे बुलाते हैं। ब्रांच वाइज जैसे, जैसा कि उन्होंने बोला ना कि 30 वैकेंसी सिविल के लिए है, सो 30 में से कितनी अनरिजर्व के लिए है, कितनी डब्ल्यू एस के लिए है, कितनी एस सी एस टी के लिए है, ये पता नहीं है। लेकिन अप्रोक्सीमेटली 18 टू 20 के आसपास मैं मान के चलता हूँ अनरिजर्व के पास होगी, 18 टू 20 अप्रोक्सीमेट मान के चलते हैं, ठीक है। अब लेकिन अगर ओवरऑल बात करें और ये अगर बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक जाए तो वन इस टू फाइव के फॉर्मेट में बुलाए तो एक सिविल वाले 150 लोगों को बुला सकते हैं, क्योंकि 30 मल्टीप्लाई बाई 5, 30 मल्टीप्लाई बाई 5 कितना होता है, 150 होता है, तो 150 लोगों को बुला सकते हैं। उनके अंदर सारे आ गए, S C S T E W S सारे लोग आ गए, ठीक है। अगर वन इस टू फाइव के फॉर्मेट में बुलाते हैं तो सो 30 मल्टीप्लाई बाई 5 यानी 30 लोगों की नीड है, लेकिन बुलाएंगे कितने, 5 गुना ज्यादा बुलाएंगे, सो 150 लोगों की। अब ये है कि बहुत सारे लोगों ने एग्जाम दे दिया है, ठीक है ना। अब थोड़ा क्लैरिफिकेशन मिल गया कि कि, किसके कितने मार्क्स आ रहे हैं, किसके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो हमारा काफी बड़ा ग्रुप है और काफी लोगों ने अप्रोच किया है, काफी लोगों ने अपने मार्क्स, मार्क्स भी डिस्क्लोज किए हैं और कुछ लोगों ने झूठ भी बोला है। ऑब्वियस बात है यार, जब हम पोल वगैरह बनाते हैं तो कितने लोगों ने एग्जाम नहीं दिया होता तब भी कुछ लिख लेते हैं। तो हमने कुछ पोल इस तरीके से बनाया था जिसके अंदर हमने 100 प्लस वाले भी रखे थे, वन वन टेन प्लस वाले भी रखे थे, वन ट्वेंटी प्लस वाले भी रखे थे, वन थर्टी प्लस वाले भी, वन फोर्टी प्लस वाले, वन फिफ्टी। ये जो डेटा है ये कंप्लीटली झूठा डेटा है, मुझे ऐसा लग रहा है। अभी तक मैंने किसी भी स्टूडेंट को ये नहीं सुना। इवन एक ने 152 लिखा था, मैंने उसको पर्सनली मैसेज किया कि भाई क्या तुम्हारे वाकई में 152 है, तो उसने रिप्लाई नहीं किया। इसका मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर तो क्या होता है, जब पोल आता है ना तो पोल में तो क्या होता है, बाकी जिन्होंने एग्जाम नहीं दिया वो भी जो सबसे ज्यादा वाला होता है ना वो टिक कर लेते हैं, ताकि बाकी के लोग क्या हो जाए, परेशान हो जाए, बाकी के लोग क्या हो जाए, परेशान हो जाए, जो बेचारे रियल ने रियली में जिसने दिया है। ये सच्चा डेटा है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का मेरा मुझे पर्सनल मैसेज आया जिन्होंने बोला यार हमारे 102 हो रहे हैं, किसने बोला हमारे 105 हो रहे हैं, किसी ने बोला 107 हो रहे हैं और किसी ने बोला 101 हो रहे हैं। मतलब बहुत सारे यहाँ पर लाई करते हैं एक सौ वन, वन हंड्रेड प्लस की कैटेगरी में। और एक भाई साहब ने तो बोला कि सर एक ऑप्शन 100 बिलो का भी रख देते हैं, ठीक है, यानी कितने लोगों के, कितने लोग क्वालिफाई नहीं हुए, मतलब पास भी नहीं हुए, कट ऑफ की तो दूर की बात, बहुत सारे लोग पास भी नहीं हुए क्योंकि उन्होंने ऐसे ही एग्जाम का फॉर्म भरा था, प्रिपरेशन थे ही नहीं और ऐसे ही भर दिया, तो ऑब्वियस बात है कि यार उनका थोड़ी होगा।
चलो अब बात करते हैं, कितने लोगों ने बोला कि मेरा तो 115 आ रहा है, कितने लोगों ने बोला कि उनका 134 आ रहा है, गुड। अब मेरे पास इसके अलावा भी बहुत सारे मैसेज आए। इसके अलावा ये तो मैंने आपको कुछ रखा है, ये पोल की थोड़ी जानकारी रखी है, 120 प्लस में कुछ है, ये सही डेटा है दोस्तों, ये एग्जैक्टली सही डेटा है। ये 9% लोगों को, ऑलमोस्ट लोगों को मैं जानता हूँ जिनका 140 प्लस है। मैं आपको इसका प्रूफ भी बताऊंगा कि किन्होंने मुझे क्या मैसेज किया, 140 प्लस उनके कैसे आए, उनका प्रूफ भी भेजूंगा थोड़ी देर में, इसके बाद वाली स्लाइड में। बट ज्यादातर लोग मैंने देखा, पहले तो बहुत बड़ा जो मास है ना, बहुत बड़ा मास है, वो क्वालिफाई नहीं हो पाया, क्वालिफाई ही नहीं हो पाया। मैंने आपको बताया था लगभग पासिंग होने के लिए आपको 102 के आसपास मार्क्स चाहिए और बहुत सारे लोग 102 के नीचे हैं, लेस देन 102 है। क्या है? लेस देन 102 है, ठीक है। अब लेस देन 102 की तो हम यहाँ पर बात ही नहीं करते यार, उनको तो अब मैं यही कहूंगा कि दूसरे एग्जाम की तरफ देखे, HPCL में तो नहीं होने वाला। उसके बाद बहुत सारे लोग जो है 120 से 130 के बीच में अटके हुए हैं, 130 से वन वन ट्वेंटी से 130 के बीच में भी अटके हुए हैं। एक्चुअली 120 निकाल लेता हूँ, 110 रख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे मैसेज है, मैं अभी यहाँ पर फोन लेकर ही बैठा हूँ कि कितने लोग मुझे मैसेज किए और क्या-क्या मार्क्स मैसेज किए। सो 110 और 1 कैटेगरी में बहुत सारे लोग हैं, आप यहाँ पर भी देख सकते हो, ठीक है। और ये 100 प्लस वाले मतलब नॉट क्वालिफाई, 100 प्लस मतलब 110 के आसपास, मुझे नहीं लगता कि उनका क्वालिफिकेशन होगा, ठीक है, वो मतलब कट ऑफ क्लियर कर पाएंगे, कॉम्पिटिशन ज्यादा है। सो मैं अब बात कर रहा हूँ इन लोगों की जो 130 तक है। उसके बाद 130 से 140 वाले बहुत ही कम है, 140 वाले बहुत ही कम है, और 140 से 100, मैं रियल लोगों की बात कर रहा हूँ, फेक लोगों की बात नहीं कर रहा। और 140 से 150 वाले भी मुझे कुछ 3-4 लोग दिखे हैं। 150 के ऊपर मुझे अभी रियली में कोई नहीं दिखा, चाहे यहाँ पर 21% बता रहा है, लेकिन मुझे रियली में कोई नहीं दिखा। अगर किसी के वाकई में 150 के ऊपर है तो वो कमेंट करके बताए कि उसके सही में 150 के ऊपर है, ठीक है। फिर हम देखते हैं कैसे 150 के ऊपर। अच्छी बात है यार, अगर टोटल आपके 170 है और अगर आपके 150 आ रहा है, 170 में से 150 के ऊपर आ रहा है, ठीक है, तो, तो आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है, आप शांति से सो जाइए, आपको इंटरव्यू कॉल आ जाएगा, ठीक है। अब हम ये डिस्कस करेंगे कि कट ऑफ कहाँ लाई करेगा, EXPECTED CUTOFF कहाँ लाई कर सकता है। अभी मैंने 150 के ऊपर वाला कोई नहीं दिखा, मैं दोपहर से वेट कर रहा था, मैंने इसलिए वीडियो जल्दी नहीं बनाई, मैं डेटा आने का वेट कर रहा था कि कितना डेटा आ सकता है अभी तक। सो 150 से ज्यादा वाला मुझे अभी तक वाकई में रियली में कोई नहीं दिखा। 140 से 150 में मुझे 3-4 लोग दिख गए हैं। अब बात करते हैं कि अगर ये जो पेपर है इसके अंदर अगर हम पेसिमिस्टिक साइड जाए, यानी मान लो कि बहुत ज्यादा लोग बहुत अच्छे थे, ठीक है, बहुत, और आपको रेशियो जो है वो 30 लोगों में से 30 लोगों में से, यानी ऑब्वियस बात है कि टोटल 30 है, और अगर वन इस टू थ्री के रेशियो में बुलाया, वन इस टू थ्री के रेशियो में बुलाया तो वो 150 लोगों को बुलाएंगे। इस केस में आपका क्या हो जाएगा, कट ऑफ ऑब्वियस बात है कि हाई आ जाएगा।
कितना जाएगा? हाई जाएगा। और अगर ज्यादा लोग हैं आपके पास, दो दो सिनारियो, या तो आपको यहाँ पर ये रेशियो आपका वन इज टू थ्री वाला है और आपके पास अच्छे लोग ज्यादा है, मतलब 140 अप वाले ज्यादा है, तो उस सिनारियो में मेरा ऐसा मानना है कि जो कट ऑफ होगा वो 150 से 150, 140 से 150 के बीच में होगा, 140 से 150 के बीच में होगा। मतलब इंटरव्यू के लिए कि अगर आपके 140 से 105 या हम 150 के बीच में है तो आप इंटरव्यू के लिए आ सकते हैं, यानी अगले जो राउंड्स है उसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये मैंने बहुत ही पेसिमिस्टिक डेटा बताया। अब ऑप्टिमिस्टिक की तरफ जाए दोस्तों, ऑप्टिमिस्टिक की तरफ जाए तो क्योंकि 130 से 140 वाले भी काफी ज्यादा लोग हैं, 130 यहाँ पर भी काफी ज्यादा लोग हैं। अगर ऑप्टिमिस्टिक जाए, ऑप्टिमिस्टिक बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक जाए और ये रेशियो को भी बढ़ा दे कि ये लोग ज्यादा लोगों को बुलाने वाले हैं और अच्छे लोग जो है, जो वाकई में जिनका अच्छे मार्क्स है वो लोग कम है, तो यहाँ पर 120 से 140 के बीच में भी लाई कर सकता है। ये मैंने बहुत लंबी रेंज इसीलिए बताई क्योंकि अभी भी इतना क्लेरिफिकेशन नहीं है कि 130 से 140 वाले भी क्या ज्यादा है। 140 के ऊपर वाले तो है, मुझे पाँच, चार पांच लोग फेस टू फेस मिले और बाकी पूरे इंडिया में कितने लोगों के वो मुझे नहीं पता। अब थोड़ा डेटा है उसके अकॉर्डिंग मैंने बता दिया कि अगर बहुत वर्स्ट के सिनेरियो में भी जाए ना तो 140 से 150 का कट ऑफ बैठेगा। ऐसा नहीं होगा कि 150 के ऊपर जाएगा, क्योंकि ऑब्वियस बात है यार 20 मार्क का सिर्फ डिफरेंस। और पेपर मैंने देखा, पेपर मैंने देखा 150 के ऊपर स्कोर करना बहुत ही ज्यादा टफ था, मतलब 150 के ऊपर स्कोर, इसलिए कि जनरल Aptitude वाला पोर्शन बहुत ही ज्यादा आसान था, बट डोमेन वाले के अंदर थियोरेटिकल क्वेश्चन करना इतना आसान नहीं था, क्योंकि जीपीएस सैटेलाइट से जो क्वेश्चन आए थे वो इतने आसान नहीं थे और कोई भी करके नहीं गया था। सो 150 के ऊपर स्कोर करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और मुझे नहीं लगता कि कोई भी सिनेरियो में 150 के ऊपर आपका कट ऑफ आएगा। वर्स्ट के सिनेरियो में भी 140 से लेकर 150 के बीच में आएगा और अगर बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक जाए तो 120 से 140 के बीच में कट ऑफ जा सकता है। तो अगर आप वन 120 के ऊपर हो तो मेरे हिसाब से अब आपको इतने टेंशन लेने की नीड नहीं है, आपने अपनी अच्छी मेहनत की है, अब आप दूसरी एग्जाम की तरफ प्रिपरेशन कर सकते हो, जैसा कि बी ए आर सी वगैरह भी आ रहा है और इसके अलावा आगे GATE वगैरह तो आ ही रहे, तो दूसरी एग्जामिनेशन की तरफ आप अप्रोच कर सकते हो, आपको टेंशन लेने की नीड नहीं है। अब ये एग्जाम हो चुका है, अब इसको भूल जाए, बहुत ज्यादा आप कैलकुलेशन में ना जाए। और 120 के ऊपर वाले मैं मानता हूं कि अच्छा है, लेकिन अगर बहुत ही अगर वर्स्ट के सिनारियो हुआ तो 140 से 150 के बीच में लाई कर सकता है, और अगर अच्छा सिनेरियो माने तो 120 से 140 के बीच में लाई कर सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं कि ये जो अभी तक जो मुझे हाईएस्ट स्कोर दिखा है वो कुछ इस तरीके से दिखा है। हाईएस्ट स्कोर मुझे कुछ इस तरीके से दिखा है, 16 राइट हुए हैं आउट ऑफ 17 इंग्लिश सेक्शन के अंदर एक स्टूडेंट के।
थर्टी फोर में से ट्वेंटी एट राइट हुए हैं, थर्टी फोर में से यहाँ पर थर्टी टू राइट हुए हैं, एटी फाइव में से सिक्सटी सिक्स राइट हुए हैं। सो टोटल आप यहाँ पर मार्क्स कैलकुलेट कर लो, टोटल आप मार्क्स कैलकुलेट कर लो, sixteen plus twenty eight plus thirty two plus sixty six. ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट अभी तक मुझे मिला है। सो ये आ रहा है one forty two, one forty two आ रहा है। तो मुझे तो लगता है यार वन फोर्टी के ऊपर है तो, तो आपको टेंशन नहीं लेना चाहिए, आपका हो ही जाएगा, ऑलमोस्ट हो ही जाएगा। मेरा ऐसा मानना है अगर आपने बाकी के राउंड में अच्छा किया तो। और मेरी विशेष आप लोगों के साथ यार, जिसके भी अच्छे मार्क्स आए हैं आप लोगों का सिलेक्शन हो जाना चाहिए। HPCL अच्छी कंपनी है यार, पैकेज वगैरह अच्छा है और सबने आपने इतनी मेहनत की होगी तभी आपके ज़्यादा मार्क्स आ रहे हैं, और कम मार्क्स आ रहे हैं तो मैं यही कहूँगा उन लोगों से डीमोटिवेट होने की नीड नहीं है। अभी बहुत सारी और एग्जाम आना भी बाकी है तो उसमें आपका हो जाएगा, आप मेहनत करते रहे और नेक्स्ट एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं। और इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। Bye, take care.